कलाकृति द आर्टिप्रेन्योर यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे यहाँ पे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है, इसको प्रेस कीजिए और इसके बाद ये बेल आइकन है, इसको भी प्रेस कीजिए। यहाँ पे ऑल पे क्लिक कीजिए तो आपका नोटिफिकेशन बटन भी ऑन हो जाएगा। Hello friends, Radhe Radhe. Friends, आज मैं आपके सामने बहुत ही ज्यादा स्पेशल ड्रेस लेके आई हूँ जिसका मुकुट भी बहुत ही प्यारा है। इस तरह से आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमने निधिवन थीम देने की कोशिश की है। निधिवन मतलब जो वृंदावन में है, वहां पे मान्यता है कि रात में कृष्ण जी अपने गोपियां संग रासलीला रचाते हैं। तो देखिए निधिवन की थीम देने के लिए यहाँ पे हमने मुकुट पे निधिवन लिखा है जो कि बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। इसके बाद देखिए रात की थीम देने के लिए हमने क्या किया है, जो बेस कलर लिया है वो ब्लैक लिया है और यहाँ पे तारों की डेकोरेशन की है, तो काफी अच्छी यहाँ पे डेकोरेशन हुई है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे गोपियां हमने चारों तरफ कृष्ण जी के लगाई है, तो काफी ही सुंदर ये निधिवन की थीम बनी है। तो फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए, इस ड्रेस को शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स को और ये ड्रेस बनाइए ताकि घर घर में सब लोग कृष्ण जी के इस मनमोहक श्रृंगार के दर्शन कर सकें। तो आज इस वीडियो में मैं इस ड्रेस की मैचिंग का मुकुट बनाना बताऊंगी। तो आप ये मुकुट देखिए बहुत ही ज्यादा प्यारा है। मैं हर साइज में मुकुट बनाना बताऊंगी, तो आपके कान्हा जी का जो भी साइज है आप आराम से उनके लिए मुकुट बना सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने कलगी पे निधिवन लिखा है जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। यहाँ पे देखिए मैंने स्टार की डेकोरेशन की है। कलर्स देखिए यहाँ पे मैंने red, yellow, pink, green, blue लिए हैं जो कि यहाँ पे गोपियों के कलर्स भी हैं। बेस यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर का लिया है और उस पे मैंने यहाँ पे सिल्वर चेन से डेकोरेट किया है। तो मुकुट जितना हैवी लग रहा है उतना ही इजी है बनाने में, तो काफी इजी है। आप जल्दी से क्रोशिया उठाइए और ये मुकुट बनाइए। अब फ्रेंड्स मैं आपको इस ड्रेस के बारे में बताती हूँ। ये ड्रेस जो है मैंने हर साइज में बनाना बताया, तो आप आराम से अपने कान्हा जी के लिए ये ड्रेस बना सकते हैं। और ये ड्रेस की वीडियो जो है ऑलरेडी मैंने मेरे चैनल पे अपलोड कर दी है, जिसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी और अभी आपको ऊपर आई बॉक्स में भी दिख जाएगा। और फिर भी अगर आपको लिंक लेने में कोई प्रॉब्लम आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मांग सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मुकुट बनाना स्टार्ट करते हैं। मुकुट बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर के धागा ले लिया है। क्रोशे हुक में इसको ऐड करूंगी, तो इस तरह से मैं धागे को ऐड कर लूंगी। अब मैं यहाँ पे 49 चेन्स लूंगी। 1 2 3 4 5 6। तो देखिए मैंने यहाँ पे 49 चेन्स ले ली है। अब जो लास्ट वाली चेन है उस पे मैं अपना अंगूठा रख लूंगी और इसके बाद 3 चेन और लूंगी। 1 2 3। ये 3 चेन हमने इसलिए लिए क्योंकि एक डबल क्रोशिया की हाइट की होती है और इसको हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। अब जिस चेन पे मैंने अंगूठा रख रखा है वो अगर मैं ऊपर से काउंट करूं तो फोर्थ नंबर वाली चेन हो जाएगी। उसमें मुझे डबल क्रोशिया डालना है। और डबल क्रोशिया कैसे डालते हैं देखिए, क्रोशिया हुक में 2 फंदे करूंगी, जो जिस चेन जिस चेन के ऊपर मैंने अंगूठा रखा हुआ है उस चेन में क्रोशिया हुक डालूंगी।
धागे को निकालूंगी। तो देखिए क्रोशिया हुक में तीन फंदे हो गए। शुरू के दो फंदे जो हैं मैं धागे से निकाल दूंगी और अब ये दो फंदे भी धागे से निकाल दूंगी। तो इस तरह से ये हो गया डबल क्रोशिया। तो यहाँ पे हमारे टोटल अभी तक दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। जो फर्स्ट डबल क्रोशिया था तीन चेन से वो एक्स्ट्रा हो जाता है। फोर्टी नाइन्थ नंबर चेन पे हमने एक डबल क्रोशिया डाल दिया है। अब जो इससे पहले वाली चेन है उसमें हम डबल क्रोशिया डालेंगे। तो तीन फंदे हो गए हैं, तीन का दो करूंगी, दो का एक। तो इस तरह से डबल क्रोशिया हो गया। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी। अब हर चेन में एक एक डबल क्रोशिया डालूंगी और जब आप राउंड का सॉरी ये पूरा वर्क जो है कंप्लीट कर लेंगे तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पे टोटल 50 डबल क्रोशिया हो जाएंगे, क्योंकि 49 चेन्स में हम 49 डबल क्रोशिया डालेंगे और एक डबल क्रोशिया जो तीन चेन से बनाया था वो हो जाएगा। तो 50 डबल क्रोशिया हमारे हो जाएंगे इस राउंड के एंड में। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाला वर्क जो है कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे हमारे पचास डबल क्रोशिया डल गए हैं। अब सेकंड रो जो है स्टार्ट करूंगी। तो इसके लिए देखिए हमें यहाँ पे तीन चेन लेनी है और ये एक डबल क्रोशिया ही माना जाएगा। अब वर्क को उल्टा कर दूंगी और जो सेकंड चेन है उसमें डालूंगी, मतलब कि जो नेक्स्ट चेन है उसमें डबल क्रोशिया डालूंगी। अब नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया डालूंगी और अब फिर से हमें हर चेन में डबल क्रोशिया डालते हुए फिर से इस रो में 50 डबल क्रोशिया करने हैं और इसी तरह से टोटल हमें यहाँ पे तीन रोज जो है कंप्लीट करनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे तीन राउंड्स जो है कंप्लीट कर दिए हैं और यहाँ पे एक लंबी सी स्ट्रिप बना ली है। अब ये यहाँ पे मुझे धागा कट करना है तो मैं धागा कट कर रही हूँ, एक चेन लेके नोट लगा दूंगी। तो देखिए फाइनली एक स्ट्रिप बनके तैयार हो गई है। पांच नंबर के laddu gopal जी के लिए एकदम परफेक्ट है ये स्ट्रिप। यहाँ पे आप देखिए तीन राउंड्स हमने निकाले हैं, तो चार पांच छह नंबर तक के laddu gopal जी के लिए आपको इस तरह से तीन राउंड्स ही निकालने होंगे। जीरो और एक नंबर के लिए आपको एक ही राउंड निकालना है, दो और तीन नंबर के लिए आपको ये दो राउंड्स निकालने होंगे और बड़े laddu gopal जी के लिए सात आठ आपके राउंड्स जो हैं बढ़ते जाएंगे। सात नंबर तक के laddu gopal जी के लिए आपके चार राउंड्स जो हैं बनेंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पे राउंड्स जो है निकालने हैं, या रोज बोल दो, रोज निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे शुरू में हमने 50 डबल क्रोशियाज बनाए थे, तो छोटे laddu gopal जी के लिए आपको कम डबल क्रोशियाज बनाने होंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिए थे 49 प्लस थ्री चेन्स और 50 डबल क्रोशिया मैंने बनाए फर्स्ट राउंड में। अगर यही चार नंबर के laddu gopal जी हैं तो करीब करीब आपको यहाँ पे लेनी होगी 48 चेन्स के करीब और 45 डबल क्रोशिया के अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे बनेंगे।
और तीन नंबर के laddu gopal जी के लिए लाइक चालीस डबल क्रोशिया आपको ऑलमोस्ट डालने होंगे। और यहाँ पे दो नंबर के laddu gopal जी के लिए आपके करीब पैंतीस डबल क्रोशिया हो जाएंगे। तो ये मैं आपको एक राउंड ऑफ दे रही हूँ कि हाँ इस तरह से इतने इतने डबल क्रोशियाज आपको डालने होंगे। दो नंबर के लिए laddu gopal जी के लिए थोड़े और कम हो जाएंगे, फिर एक नंबर के laddu gopal जी के लिए तीस बत्तीस डबल क्रोशिया या अट्ठाईस डबल क्रोशिया इतने चलेंगे। अब आपको एग्जैक्ट कैसे मेजरमेंट करना है ये मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमें इसको mukut में कन्वर्ट करना है, तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से मैंने इक्वली इसको फोल्ड कर दिया, एक दूसरे के ऊपर रख दिया। अब देखिए ये वाली जो साइड है इसको मैं पकड़ूंगी और ये जो ओपन वाली साइड है इसको मैं इस तरह से उठाऊंगी। इसको इस तरह से कहीं से भी मोड़ना नहीं है, बस इसको उठाया और दूसरी साइड यहाँ पे रख दूंगी। ऐसे ही ये वाली जो साइड है इसको भी मैं यहाँ से उठा के इस तरफ रख दूंगी। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने उठा के इसको एडजस्ट कर लूंगी थोड़ा सा, और आगे से ये mukut की शेप आ जाएगी। थोड़ा सा आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से mukut की शेप आएगी। अब फ्रेंड्स आप अपने कान्हा जी के एक बार सर पे लगा के देख लीजिए, अगर आपको ये सही लगता है तो ठीक है, अगर कम लग, ज्यादा लगता है तो आप पीछे से थोड़ा सा नीचे की तरफ ले जाएंगे। ये जो चीज है मैंने पहले इधर रखी हुई है, आप इसको उठा के थोड़ा इधर रख देंगे तो थोड़ा सा mukut जो है छोटा बन जाएगा। सर का ये जो गैप है ये देखिए ये थोड़ी छोटी हो जाएगी। तो इस तरह से आप थोड़ा सा छोटा या बड़ा कर सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा इससे कम चेन्स बिल्कुल मत लीजिएगा, ज्यादा होंगी तो चल जाएंगी क्योंकि हम थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसी तरह से आपको समझ में आ गया है कि अगर छोटे mukut बना रहे होंगे आप तो आपको इस तरह से फोल्ड करके और यहाँ पे मेजर करके देखना है कि कान्हा जी के सर पे एकदम सही से आ रही है या नहीं आ रही है, या फिर आप एक कैप पे लगा के देख सकते हैं। तो इस तरह से समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए मैंने सुई में धागा जो है पिरो लिया है। अगर आप ऊन पिरोएं तो केसमेट की सुई ले लीजिए। इस तरह से केसमेट की सुई काफी यहाँ पे छेद इसमें बड़ा होता है, मैंने इसी में सिंपल धागा पिरो लिया है। यहाँ पे देखिए डबल धागा पिरोया है, तो इस तरफ ये इस चीज आई हुई है। अब देखिए हमें mukut को यहाँ पे सिलना है, तो देखिए कैसे करेंगे। जैसे मैंने आपको बताया था बिल्कुल उसी तरह से इसकी शेप बना दूंगी। यहाँ पे इसकी इस तरह से मैंने शेप बना दी है। अब देखिए ये वाली जो चीज है, ये जो चीज है इसको हम सिलेंगे यहाँ से पूरा यहाँ तक सिलेंगे। ये आपको इतनी विजिबल नहीं होगी इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए सिल रहे हैं हम, तो ये देखिए मैं इसको सिल रही हूँ। यहाँ पे ये जो चीज है पूरी हम यहाँ तक सिलेंगे।
ये पूरी सिल के मैं आपको दिखाती हूँ। अब देखिए यहाँ से मैंने यहाँ तक सिल दिया है। अब मैं वापस मिडल में आ जाऊंगी। ये देखिए उंगली से पता चल रहा होगा। तो यहाँ से यहाँ तक सिला, मिडल में आ जाऊंगी और फिर ये जो चीज है, ये जो गैप दिख रहा है, ये पूरा यहाँ पे सिलूंगी। ये सिल के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बीच में मैंने सिल दिया है, बिल्कुल भी स्पेस नहीं रहा। अब मैं आगे की तरफ देखूंगी तो mukut की इस तरह से शेप आ जाएगी। मैं एक बार एडजस्ट कर लूंगी इसको और फिर देखिए यहाँ पे थोड़ा सा गैप है, इसको भी स्टिच करूंगी और यहाँ पे गैप है, इसको भी स्टिच करूंगी। तो कैसे करूंगी, यहाँ पे मेरा धागा है, इधर से इस तरफ लेके आऊंगी, ये गैप को फिल कर दूंगी, फिर पीछे से इस तरफ जाऊंगी यहाँ पे और इस गैप को भी फिल कर दूंगी। तो यहाँ पे ये पूरा mukut जो है सिल जाएगा और फिर एकदम mukut की शेप आ जाएगी, कलगी की शेप आ जाए, सॉरी mukut की शेप आ जाएगी और ये पूरा सिल के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरा सिल दिया है और काफी अच्छा लग रहा है। इस तरह से ये mukut का बेस जो है बना लिया है। अब हम इसकी कलगी की तरफ प्रोसीड करेंगे। तो कलगी के लिए सबसे पहले मैं रेड कलर लूंगी जो कि ड्रेस में भी लिया है, तो इसी से हम अपना वर्क जो है स्टार्ट करते हैं। तो देखिए रेड कलर का धागा जो है crochet हुक में ऐड करूंगी। यहाँ पे मैं चार चेन लूंगी, एक दो तीन चार। पहली चेन में हमें सारा वर्क करना है तो इसमें डबल क्रोशिया डालूंगी पहली चेन में। तो डबल क्रोशिया डालने के लिए crochet हुक में दो फंदे करूंगी और अब मैं डबल क्रोशिया डाल रही हूँ पहली वाली चेन में। तो देखिए मैं डबल क्रोशिया डाल रही हूँ पहली चेन में। तो यहाँ पे देखिए मैं ये मानूंगी कि दो डबल क्रोशिया हो गए हैं, क्योंकि हमने टोटल चार चेन ली थी। फर्स्ट वाली चेन में तो हम अपना वर्क करेंगे और तीन जो चेन ली थी वो पहला डबल क्रोशिया ही था। इसके बाद एक डबल क्रोशिया डाल दिया तो दो हो गए हैं। अब तीसरा डबल क्रोशिया उसी चेन में डालूंगी, तीन हो गए हैं। फिर आगे डबल क्रोशिया इसी चेन में डालूंगी और इसी तरह से डबल क्रोशिया इसी चेन में डालूंगी। तो देखिए मैंने टोटल नौ डबल क्रोशिया तो डाल दिए हैं। अब टेंथ वाला डबल क्रोशिया डालूंगी लेकिन वो कंप्लीट नहीं करूंगी। तो देखिए कैसे कर रही हूँ, दो फंदे लिए, फर्स्ट चेन में डाल दिया, तीन फंदे हो गए, तीन का दो कर लूंगी। अब इसको कंप्लीट नहीं करूंगी, तो इसको बोलते हैं इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया। तो टेंथ वाला जो है कंप्लीट नहीं किया है। अब हमें ये फर्स्ट राउंड था जो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया, हमें सेकंड राउंड जो है धागा चेंज करना है, इसलिए मैंने इसको कंप्लीट नहीं किया है। तो अब यहाँ पे मैं येलो कलर का धागा लूंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे ये जो ड्रेस में भी यूज किया था, इसलिए अब मैं आगे का वर्क जो है येलो कलर के धागे से करूंगी। अब देखिए मैंने येलो कलर का धागा जो है ले लिया है और ये दो फंदों को रेड वाले को एक कर दूंगी धागे की हेल्प से। तो इस तरह से अब डबल क्रोशिया जो है हमने कंप्लीट कर दिया है और येलो कलर का धागा भी जोड़ लिया है। अब मैं तीन चेन लूंगी, ये सेकंड राउंड के लिए है यहाँ पे। अब देखिए वर्क को उल्टा कर लूंगी। अब इसी वाली नीचे चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी। तो ये हो गया, हमने एक ही चेन में दो डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। नेक्स्ट चेन में भी दो डबल क्रोशिया डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में भी दो डबल क्रोशिया डालूंगी। इसका मतलब हर चेन में मैं दो दो डबल क्रोशिया डालूंगी और ये राउंड कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये राउंड कंप्लीट कर दिया है, हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया डाले हैं और जो लास्ट वाला डबल क्रोशिया देखिए इसको कंप्लीट नहीं किया, दो फंदे बच गए हैं। अब मैं यहाँ पे डार्क पिंक कलर की ऊन लूंगी। तो देखिए डार्क पिंक कलर की ऊन से मैं काम करूंगी। तो देखिए पिंक कलर का धागा हाथ में ले लिया और इसको कंप्लीट करूंगी पिंक कलर के धागे की हेल्प से। तो इस तरह से धागा भी जुड़ गया है। अब तीन चेन लेंगे, थर्ड राउंड की तरफ प्रोसीड करूंगी, वर्क को उल्टा करूंगी। अब इसी नीचे इसी चेन में एक डबल क्रोशिया और डाल दूंगी। तो टोटल एक ही चेन में हमारे दो डबल क्रोशिया हो जाएंगे। अब नेक्स्ट चेन में एक डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में दो डालूंगी। तो देखिए इस बार ऑल्टरनेट चलेगा, दो एक दो एक। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में दो आएंगे और ये राउंड जो है कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए पिंक कलर से भी राउंड कंप्लीट कर दिया है, क्रोशे हुक में यहाँ पे दो फंदे हैं। अब इसको मैं आगे का जो काम है ग्रीन कलर से करूंगी। तो देखिए ग्रीन कलर का ये वाला ऊन जो है मैंने हाथ में ले लिया है। ध्यान रखिएगा मैं सारे कलर जो है ड्रेस में यूज किए हैं वही वाले ले रही हूँ। तो देखिए ये जो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया है इसको कंप्लीट जो है ग्रीन कलर से कर दूंगी और ये हो गया है। अब तीन चेन लूंगी, नेक्स्ट राउंड की तरफ प्रोसीड कर रही हूँ तो वर्क उल्टा कर दूंगी। अब इसी चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी। अब इस बार देखिए हमें दो चेन में एक एक डबल क्रोशिया डालने हैं, तो नेक्स्ट चेन में एक डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में एक डालूंगी और इससे नेक्स्ट चेन में दो बार डालूंगी। तो हर तीसरी चेन में इस बार दो बार डालूंगी। अब पहली चेन में एक बार डालूंगी, दूसरी चेन में दूसरा हो जाएगा और तीसरी चेन में दो बार डालूंगी। तो इस तरह से रो जो है कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ग्रीन कलर का राउंड भी कंप्लीट कर दिया है। यहाँ पे लास्ट वाला जो डबल क्रोशिया है ग्रीन कलर का वो हमने कंप्लीट नहीं किया है, उसको कंप्लीट जो है हम डार्क ब्लू कलर की ऊन से करेंगे। तो देखिए डार्क ब्लू कलर की ऊन लेंगे और इसी से अब हम अपना नेक्स्ट राउंड कंप्लीट करेंगे। तो देखिए ये वाला डबल क्रोशिया ब्लू कलर के धागे से कंप्लीट करूंगी। अब मैं तीन चेन लूंगी, एक दो तीन, वर्क को उल्टा करूंगी।
अब देखिए जो फर्स्ट चेन है उसमें मैं इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करूंगी। फर्स्ट चेन में मैं crochet हुक डालूंगी, धागे को निकालूंगी और सीधा इसमें से भी निकाल दूंगी। तो ये एक पर्ल बन जाता है। इस पर्ल को हम नेक्स्ट चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। अब हम नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे। सिंगल क्रोशिया देखिए कैसे करते हैं, मैं आपको बता देती हूँ। नेक्स्ट चेन में crochet हुक डाला, धागे को निकाला, दो फंदे हो गए हैं। अब दो का एक कर दूंगी धागे की हेल्प से। तो ये सिंगल क्रोशिया है। अब दो चेन लूंगी, एक दो, और जब ये सिंगल क्रोशिया जो नीचे किया है इसके देखिए दो फंदे जो हैं उठाऊंगी। इस तरह से देखिए सिंगल क्रोशिया के मैंने ये देखिए दो फंदे जो हैं उठा लिए हैं। तो देखिए जिसमें मैंने उंगली रख रखी है वो एक फंदा तो पहले वाला ही है जो हमने चेन बनाई थी, और ये दो फंदे जो हैं क्रोशे सिंगल क्रोशे के उठा लिए हैं। अब इसमें से धागा निकाल लूंगी और यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच कर दूंगी। तो इसमें से सीधा निकाल दिया, इसको बोलते हैं स्लिप स्टिच। अब अगली चेन में हमें स्लिप स्टिच करना है। स्लिप स्टिच भी एक बार बता देती हूँ। देखिए नेक्स्ट चेन में crochet हुक डाला, धागे को निकाला और सीधा इसमें से भी निकाल दिया। तो ये होता है स्लिप स्टिच। अब नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया करूंगी। सिंगल क्रोशिया फिर से बता देती हूँ। नेक्स्ट चेन में crochet हुक डाला, धागे को निकाल लिया, दो फंदे हो गए। धागे की हेल्प से इसको एक कर दूंगी। अब दो चेन लूंगी। अब जो नीचे सिंगल क्रोशिया है, देखिए crochet हुक में एक फंदा तो है ही ऑलरेडी। अब नीचे जो सिंगल क्रोशिया उसके दो फंदे उठा लूंगी। तो ये देखिए दोनों फंदों को मैं अलग अलग करके एक बार दिखाती हूँ, थोड़ा सा आपको भी विजिबल भी है। देखिए दो फंदे यहाँ पे है। अब इसमें से धागा जो है सब में से निकाल लूंगी। तो ये स्लिप स्टिच हो जाता है। नेक्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करूंगी, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया करूंगी। और देखिए हमारा वर्क जो है कुछ इस तरह से दिख रहा है। छोटे छोटे यहाँ पे पर्ल्स बनते जाएंगे। ये पूरे पे बना के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स वर्क जो है बहुत ही प्यारा दिख रहा है। राउंड के एंड पे आ गई हूँ। अब धागे को हमें कट करना है। तो यहाँ पे देखिए मैं धागे को कट करूंगी और अब एक चेन ले लूंगी और नोट लगा दूंगी। अब ये जो बाकी के नीचे धागे हैं ये भी मैं कट करके फिनिशिंग करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसकी फिनिशिंग कर दी और कलगी बहुत ही ज्यादा प्यारी लग रही है। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर से निधिवन लिखा है, थोड़ा सा रफली लिखा है मैंने निधिवन, ताकि इसके ऊपर व्हाइट कलर के धागे से मैं काम कर सकूं। तो ये मैंने रफली लिख लिया ताकि मुझे आइडिया लगा रहे। तो मैंने इस तरह से निधिवन लिखा है, इसको मैं व्हाइट कलर के धागे से अच्छे से लिख लूंगी और फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर के धागे से निधिवन लिख दिया और बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा ग्रेस आई है। अब इसको हम Pagdi के साथ अटैच करेंगे। तो इस तरह से मैं यहाँ पे इसको सिल दूंगी।
इस तरह से सिल के और डेकोरेट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे mukut के साथ एक कलगी जो है सिल दी है और बहुत ही प्यारी लग रही है। तो इस तरह से इसको मैंने डेकोरेट भी कर दिया है। अब देखिए यहाँ पे मैंने सिल्वर चेन यूज की है। सिल्वर चेन जो है आपको इस तरह से मिल जाएगी। ये काफी चौड़ी आती है। यहाँ पे मैंने इसकी चार लाइनें जो है कट की है और इसको यूज किया है। और यहाँ पे देखिए बीच में एक सिल्वर कलर का बड़ा नग यूज किया है तो काफी प्यारा लुक दे रहा है। यहाँ पे देखिए मैंने तारों वाले शेप के नग लगा दिए हैं तो ये काफी सुंदर लगने लग गया है और निधिवन भी लिखा हुआ बहुत ही ज्यादा खिल रहा है। तो इस तरह से मैंने इसको डेकोरेट किया है, बहुत ही ज्यादा सुंदर बनके mukut तैयार हुआ है। तो अगर आपको ये mukut पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आपको ये स्पेशल mukut कैसा लगा। Thank you friends, Radhe Radhe.